लोग बुराई करें और आप दुखी हो जाएं और लोग तारेव करें तो आप खुस हो जाएं तो समझ रहेना कि आपने आपको वह कट फुतरी बना लिया है जिसके सुक और दुख दूसरों के हाथ में है इसलिए यदि जिन्दगी में अगर आप खुस रहना चाहते हैं तो लोगों को बातों को दिल से लगाना छोड़ दीजी क्योंकि लोग अमडूत खरेते समय पूछते हैं मिल्थे हैं और बाद में उसी अमडूत पर नमक लगा कर खाते हैं लोग आपके मूँ पर ये तो बहुत बोलेंगे कि वे चाहते हैं कि आप सफल हो जाओ लेकिन वो अं में सफाई देकर अपना वक्त बरबालना कीजिए क्योंकि जिसको आप पर भरोसा है उसे सफाई देने की कोई जरूरत नहीं और जिसको आप पर भरोसा नहीं है उसको सफाई देने का कोई खायदा नहीं दिलों में खोट है और जवान से प्यार करते हैं बहुत से लोग यही व्यापार करते हैं इसलिए मिजाज अपना कुछ ऐसा बना लो तो यह कुछ भी कहे बस मुस्कुरा दो जिन्दगी में कुछ बड़ा हासिल जरूर करो अपने लिए ना सही तो इनके लिए कामयाब हो जा जाते हैं और अपने अंदर हमेशा काबिलियत को ढूरो क्योंकि आपकी कम्याँ कोई भी ढूर के निकाल सकता है अपनी तुनना किसी से ना तरो क्योंकि सूरज और चांद दूनों चमकते हैं लेकिन अपने अपने वक्त पो दोस्तों एक बार में कोई भी कोसिस सफल नहीं होती हैं सफलता यह बताती हैं कि हमने समय का सही हुपियोग नहीं किया है अगर हम अपने जीवन में कुछ बेहतर करना चाहते हैं तो हमको सबसे ज्यादा अपने कीमती समय पर ध्यान देना होगा आज दुनिया बहुत तेजी से आगे बढ़ रही है अगर आप इसके साथ नहीं चलेंगे तो निश्चत वो पीछे हो जाएंगे सही समय पर सही काम करने से ही सफलता मिलती है किसी ने क्या खोग कहा है ना हार ना जरूरी है ना जीतना जरूरी है जीवन एक खेल है इसे तो बस खेलना जरूरी है दोस्तों काम्याबी हमारे हाथों के लकीरों में नहीं बलकि हमारे माथे के पसीनों में होती बहुत खुद किस्मत होते हैं वो जिनको सही समय पर समझ आ जाती है अकसर समय पर समझ नहीं रहती है और जब समझ आता है तो सही समय हाथ से निकल गया होता है कभी भी यह मत सोचिये कि आप कुछ भी नहीं है कभी यह मत सोचिये कि आप ही सब कुछ है पर हमेशा यह सोचिये आप कुछ तो हैं जो सब कुछ कर सकते हैं दोस्तो यह बात हमेशा याद रखिये का कि ख्वाइशों से नहीं गिरते हैं फूल जोली में कर्म की साथ को खुद ही हिलाना होता है, कुछ नहीं होता है, कोसने से किस्मत को अपनी हिस्से का दिया खुद ही जलाना होता है। या बात हने सा याद रखियेगा कि हर छोटा बदलाव एक बड़े कामियावी का हिस्सा होता है कोशिसों पर कोशिसे जो करता लगातार है सही माइने में वही जीत का हतदार है एक बार जो हार माने उस पर तो धिक्कार है अपनी बढ़ाली का फिर वो खुर ही जिम्मेदार है असपलता का या मतलब नहीं होता है कि आप कुछ नहीं कर सकते इसका मतलब या होता है कि आप अभी तक सफल नहीं हुए है अगर आपको लगने लगे कि लच्छी हासिल नहीं होगा तो आप अपने मंजिल को ना बदलते हुए आप अपने परियासों को बदलिए यूँ जमिन पर बैठ कर क्यों आसमान देखता है पंकों को खोल जवाना सिर्फ और फिर्फ उडान देखता है लेहरों की तो फिदरत है सोर मचाने की मंजिल उसी की होती है जो नजरों में तुफ़ाँ देखता है